राज्य में BJP और जेजेपी विधायकों के विरोध के खिलाफ हरियाणा विधानसभा में प्रस्ताव पारित हुआ है। राज्य के कई हिस्सों में विधायकों के खिलाफ प्रदर्शन को लेकर यह प्रस्ताव पारित हुआ है। BJP और जननायक जनता पार्टी के विधायकों को Kisan Andolan के समर्थन की ओर से कई इलाकों में विरोध झेलना पड़ा। यहां तक कि अंबाला में विधायक असीम गोयल के घर के बाहर आंदोलन समर्थकों की ओर से विरोध प्रदर्शन हुआ। हालांकि विधानसभा से पारित प्रस्ताव में किसी राजनीतिक दल या फिर किसानों का जिक्र नहीं किया गया। नवंबर के आखिरी सप्ताह में शुरू हुए Kisan Andolan के बाद से हरियाणा के सत्ताधारी पार्टियों BJP और जेजेपी के विधायकों को विरोध का सामना करना पड़ रहा है। कई गांवों में विधायकों की एंट्री तक को रोकने का प्रयास किया गया। यहां तक कि सीएम मनोहर लाल खट्टर और डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला को विरोध झेलना पड़ा। कानून व्यवस्था की स्थिति के चलते हरियाणा सरकार को गणतंत्र दिवस के मौके पर अपने आधिकारिक कार्यक्रम रद्द करने पड़े थे। सीएम मनोहर लाल खट्टर विरोध की घटनाओं के चलते सोमवार को सदन में गुस्से में नजर आए और विपक्षी नेताओं से इसकी निंदा करने की अपील की। हरियाणा विधानसभा के परिसर में पंजाब के अकाली विधायकों द्वारा मुख्यमंत्री मनोहर लाल से अभद्रता करने का मामले में विक्रम सिंह मजीठिया सहित नौ अकाली विधायकों के खिलाफ चंडीगढ़ में केस दर्ज कर दिया गया है। जिन विधायकों के खिलाफ केस दर्ज किया गया उनमें मजीठिया के अलावा शरणजीत सिंह ढिल्लों, बलदेव सिंह खेरा, सुखविंदर कुमार, हरिंदर पाल सिंह चंदूमाजरा, कंवरजीत सिंह बरखंडी, मनप्रीत सिंह अयाली, गुरप्रताप सिंह, नरेंद्र कुमार शर्मा शामिल हैं। आपको बता दें, हरियाणा विधानसभा स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता ने चंडीगढ़ पुलिस को इसकी शिकायत दी थी। किसानों के मुद्दे पर मंगलवार को हरियाणा विधानसभा में जमकर हंगामा हुआ। सरकार और विपक्ष के बीच खूब गर्मा गर्मी हुई। नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा किसानों को लेकर सरकार से भिड़ गए। हुड्डा ने आक्रामक होते हुए संसदीय कार्य मंत्री कंवरपाल की तरफ से भेजा गया कांग्रेसियों के धरने का फोटो बगल की सीट पर फेंक दिया। कंवरपाल सदन में फोटो के जरिए ये दावा कर रहे थे कि किसानों के धरने में कांग्रेस के पदाधिकारी बैठे हैं। उन्होंने धरने में शामिल कांग्रेसियों के नाम सदन में पढ़े। कंवरपाल ने कहा कि कांग्रेस विषमता को खत्म नहीं, पैदा कर रही है। उन्होंने अंबाला शहर में धरने में शामिल कांग्रेसियों का फोटो सदन में लहराया और कहा कि किसान जो बहिष्कार कर रहे हैं, क्या वह सही है? इस पर हुड्डा ने कड़ा ऐतराज जताया। हुड्डा ने कहा, कानून हाथ में लेना गैर कानूनी है, लेकिन प्रदर्शन सभी का कानूनी अधिकार है। सरकार अपनी विफलताओं को दूसरों पर डालने की कोशिश कर रही है। सरकार की इतनी संवेदनहीनता मैंने जिंदगी में नहीं देखी। 300 किसान धरने पर मर चुके हैं, सरकार ने उनको लेकर एक शब्द तक नहीं कहा।
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।